आइए आज हमारे महाराज अशोक के कुछ प्रसिद्ध कार्य और नीतियों के बारे में बात करें। महान अशोक ने चौदह प्रसिद्ध स्तंभ बनाए थे। उनमें से तेरहवां स्तंभ कालिंगा युद्ध के बारे में है। उसके तैयार किए गए कुछ प्रसिद्ध स्तंभ थे, जैसे कि बिहार के रामपुरवा स्तंभ। यह एक षड्यंत्रीय स्तंभ है और यह अब राष्ट्रपति भवन में स्थित है। फिर आता है उत्तर प्रदेश का सारनाथ स्तंभ, जहां से हमारे देश का राष्ट्रीय प्रतीक प्राप्त हुआ है। फिर आता है अफगानिस्तान का कांधार स्तंभ और कर्नाटक का मास्की स्तंभ। राजा अशोक के समय में कुल तीन प्रकार की लिपि का प्रयोग हुआ था। अरमाइक, जो ईरानी भाषा में लिखा गया था, फिर खारोष्ठी और अंत में ब्राह्मी। ब्राह्मी लिपि सबसे अधिक प्रयोग की गई थी। राजा अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार में सबसे बड़ी भूमिका निभाई थी। राजा अशोक ने विभिन्न देशों में प्रचार कार्य चलाए थे, जैसे कि ग्रीस, सीरिया, पश्चिमी एशिया, श्रीलंका, तिब्बत, नेपाल। श्रीलंका में प्रचार के लिए अशोक ने अपने बेटे महेंद्र और बेटी संघमित्रा को भेजा था। कालिंगा युद्ध से पहले अशोक की नीति थी बेरिघोषा प्रकृति की, जिसका अर्थ होता है युद्ध की नीति। किंतु युद्ध के बाद अशोक की नीति धर्माघोषा बन गई थी, जिसका अर्थ होता है शांति की नीति। धर्माघोषा नीति को बजाय रखने के लिए अशोक ने एक अफसर की नियुक्ति की थी, जिनका नाम था धर्मा महामाता। राजा अशोक ने अपने शासनकाल में शक्तिशाली प्रशासन तैयार किया था। उनमें से कुछ उल्लेखनीय प्रशासन था मंत्री परिषद अध्यक्ष और पुरोहित। मंत्री परिषद अध्यक्ष के माध्यम से प्रशासन मंत्रिमंडल के प्रमुख कार्य के लिए तैयार किया गया था और पुरोहितों का प्रशासन धर्म गुरुओं के नेतृत्व में तैयार किया गया था। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं और वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें।